दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Purv फ्लेक्सी लिमिटेड। इस कंपनी के आने वाले IPO पर। ये फ्रेंड्स IPO SME बोर्ड पर आने वाला है और ये कंपनी Purv फ्लेक्सी लिमिटेड इस IPO से प्राप्त होने वाले पैसे का क्या करेगी, कंपनी का पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी किस तरह से अपने बिजनेस को रन कर रही है, पूरी तरह से यहां जानने की कोशिश करेंगे और अंत में ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इस IPO में हमें APPLY करना चाहिए या इस IPO को छोड़ देना चाहिए। कंप्लीट एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में, लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिए फ्रेंड्स। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस कंपनी की इनकॉर्पोरेशन हुई थी साल 2005 में। नाम है कंपनी का Purv flexipack Limited और ये कंपनी करती क्या है, ये डिस्ट्रीब्यूट करती है plastic products, plastic packaging products. In fact ये कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती है POBB film, polyester film, CPP films, plastic granules, ink, adhesive, master batch, ethyl acetate और टाइटेनियम डाइऑक्साइड। ये सारे प्रोडक्ट्स हैं जो कंपनी पैकेजिंग इंडस्ट्री में काम करते हुए बेच रही है। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो के अंदर plastic granules, biaxial oriented propylene film, H S BOPP, matte BOPP, glossy plain printing grade BOPP, tape and textile BOPP, pearlized BOPP, polyester film और कास्ट प्रोपाइलीन सीपीपी, ये सारे प्रोडक्ट्स पोर्टफोलियो इनके अंदर है। अब ये जो प्रोडक्ट्स मैंने आपको बताए, ये पैकेजिंग सोल्यूशन में अलग-अलग कस्टमर बेस को इनको यूज होते हैं। इनके पास चार वेयर हाउसेस है for storing and managing inventory. The warehouse is equipped with modern facilities and equipment to ensure safe and secure storage of product. Warehouse में मॉडर्न फैसिलिटीज हैं जो कि इनके प्रोडक्ट को सेफली स्टोर करने में मदद करते हैं। It is maintained under optimal condition to preserve the quality and integrity of store. Also the company has implemented strict inventory management system so that कि आपके पास एक्यूरेट इन्वेंट्री की ट्रैकिंग की ट्रैकिंग की सुविधा हो। कंपनी 31 दिसंबर 2023 तक 28 कर्मचारियों के साथ काम कर रही है अलग-अलग डिपार्टमेंट में, जैसे कि accounts, finance, compliance, maintenance, marketing, logistic, production, operation, quality, इस तरह के टॉप लेवल मैनेजमेंट और परमानेंट लेबर में कंपनी के पास 28 कर्मचारी हैं। अब फ्रेंड्स, बिजनेस मॉडल को समझने के बाद कंपनी के आइए फाइनेंशियल्स को समझ लेते हैं। एसेट्स की बात करें 31 मार्च 2021 15,417 लाख, देन 18,146 लाख, देन एसेट्स हो गए पच्चीस हजार आठ सौ बावन लाख और अभी 30 सितंबर 2023 को है ये अट्ठाईस हजार एक सौ तीन सौ पंद्रह लाख। तो लगातार आप देख सकते हैं कि एसेट्स बढ़ता चला जा रहा है। अब फ्रेंड्स रेवेन्यू की बात करें 13,780 लाख, बाईस हजार तीन सौ नौ सौ तिरालीस लाख, चौंतीस हजार एक सौ सात लाख और अभी 6 महीने का है 13,935 लाख। तो थोड़ा सा इसमें कमी आप देख सकते हैं कि आ चुकी है। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चार पाँच सौ सड़सठ लाख, छह सौ छब्बीस लाख, आठ सौ छब्बीस लाख, देन चार सौ तीस लाख। नेटवर्थ फिलहाल कंपनी के पास 8,152 लाख रुपए का है, जो कि पांच हजार आठ सौ अंठानवे तीन साल पहले था। बात करें रिजर्व एंड सरप्लस की तो company के पास 6,740 लाख रुपए यानी कि सड़सठ करोड़ है। बोरोइंग्स company लगातार बढ़ा रही है, सात हजार लाख, आठ हजार, तीन सौ चालीस लाख, बारह हजार तीन सौ पचास लाख और पंद्रह हजार लाख यानी कि एक सौ पचास करोड़ की बोरोइंग company की है। तो उसी पर बैकअप यहाँ पर company का एसेट्स था जिसमें कि लगातार वृद्धि आ रही थी। लेकिन आप यहाँ पे एक चीज देखेंगे कि company की जो रेवेन्यू है और company का जो पैट है वो लगातार अच्छे से यहाँ पर बढ़ रहा था, तो बोरोइंग्स यहाँ पे कोई मैटर चिंता का नहीं रह जाता। company की आरओई की बात करें तो वो है ग्यारह परसेंट, आरओसीई अठारह परसेंट और डेट टू इक्विटी 1.62, थोड़ा सा ज्यादा यहाँ पर है। अ, company ने जो कॉम्पिटिटर्स यहाँ घोषित किया है वो है शाह पॉलीमर, जो कि दो रुपए दस पैसे ईपीएस पर अवेलेबल है और यहाँ जो उसका पीई है वो है 54.95। IPO से मिलने वाले पैसे का सबसे पहला company प्रयोग करेगी एग्जिस्टिंग बोरोइंग को रीपेमेंट करने के लिए और funding of working capital requirement के लिए और जनरल कॉर्पोरेट पर्पस में इसका प्रयोग करेगी। तो तीन company प्रयोग करेगी। इसका मतलब है कि जो company के खाते में जो आप बोरोइंग्स देख रहे हैं वो गिरने वाले हैं, यानी कि company का पैट मार्जिन और सुधरेगा और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भविष्य में और अच्छा हो जाएगा। फ्रेंड्स, जो IPO है वो 27 फरवरी को खुलेगा और 29 फरवरी तक चलेगा। दस रुपए इसकी फेस वैल्यू है। सत्तर और इकहत्तर रुपए का यहाँ प्राइस बैंड है, बहुत ज़्यादा छोटा है, समझ में नहीं आया ये सत्तर इकहत्तर रुपए कैसे कर दिया गया। सोलह सौ रुपए लॉट साइज है। टोटल इशू साइज जो है वो चालीस करोड़ इक्कीस लाख रुपए की है। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि फ्रेश इशू है, पूरा का पूरा जो इशू है वो फ्रेश इशू है, पूरा का पूरा पैसा आपके पास company के पास जाता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ ये एक अच्छा साइन है, एनएसई SME पर ये लिस्ट होगा। अब अगर फ्रेंड्स बात करें क्यूआईबी कैटेगरी में यहाँ पर ये कितने रिजर्वेशन देंगे तो 50% देंगे और रिटेल निवेशकों को यहाँ 35% टोटल साइज का यहाँ आरक्षित किया गया है। H N I, H N I, N R I, H N I में 15%, अ, यहाँ पर रिजर्व है। बेसिस ऑफ अलॉटमेंट फाइनल होगा 1 मार्च को। इनिशिएशन ऑफ रिफंड अगर नहीं मिलता है तो 4 मार्च को होगा, अगर मिल जाता है शेयर तो 4 मार्च को ही आपके, अ, डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। और इशू जो ये IPO है 5 मार्च को फ्रेंड्स आपको बाजार में लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। अब कितना मिनिमम आपको APPLY करना है, रिटेल में एक लॉट के लिए 1600 शेयरों के लिए 1,13,600 और मैक्सिमम भी आप उतना ही कर सकते हैं। और एच एन आई मिनिमम दो लॉट के लिए करेंगे दो, तीन हजार दो सौ शेयरों के लिए दो लाख सत्ताईस हजार दो सौ रुपए। फ्रेंड्स कुछ और फाइनेंशियल जा-, जान लेते हैं। यह है पैट मार्जिन 2020-21 में 4.27, 2021-22 में 2.82, 2022-23 में 2.48 और 2023-24 के एच वन में सितंबर तक 3.2%। तो आप देख सकते हैं कि पैट मार्जिन में company थोड़ा दबाव में है। फ्रेंड्स अगर एवरेज ईपीएस की बात करें तो लास्ट तीन साल का एवरेज ईपीएस है पांच रुपए आठ पैसे। लास्ट तीन साल के रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात की जाए तो वो है दस percent. Price to book value IPO के पहले 1.23 है और एनएवी है 57। प्राइस टू बुक की बात करें अगर IPO के बाद 1.19 हाई प्राइस बैंड पर, और 59 रुपीस का यहाँ पर एनएवी होगा। पी की बात करें तो वो होगा एफ वाई ट्वेंटी फोर पर अगर एनुअलाइज करें तो बारह रुपए तिरानवे पैसे। जीएमपी ट्रेंड की बात करें तेईस तारीख को इकहत्तर रुपए के हाई प्राइस बैंड की बात करें बयासी रुपए का यहाँ जीएमपी चल रहा है, एक सौ पंद्रह परसेंट का यहाँ पर हाई प्राइस अनुमानित यहाँ पे लिस्टिंग है एक सौ तिरपन। तो फ्रेंड्स इस कंपनी के बारे में आपने देखा कि मूलतः ये एक पैकेजिंग कंपनी है जो कि अपने क्लाइंट्स के लिए पैकेजिंग सोल्यूशन यहाँ पर बेच रही है। आपने इस बिजनेस मॉडल को देखा और बिजनेस मॉडल में जो कंपनियां यहां पर इनके पैकेजिंग सॉल्यूशंस को ले रही हैं वो अपना डेवलप करेंगी, जिस तरह से डेवलप करेंगी उनके व्यापार जिस तरह से डेवलप होंगे उसी तरह से इसका भी बिजनेस डेवलप होगा। यानी ओवरऑल क्या है कि company B to B segment में काम कर रही है। कंपनी का बिजनेस का अगर रेवेन्यू देखें तो लगातार बढ़ रहा है, अगर पैट देखें वो भी लगातार बढ़ रहा है, लेकिन मार्जिन की बात करें तो वो दबाव में है। तो दो चीजें आपने फेवरेबल देखी, रेवेन्यू और पैट मार्जिन। पैट और मार्जिन दबाव में है। क्यों दबाव में है फ्रेंड्स? क्योंकि देखिए बिजनेस जो है वो बी टू बी सेगमेंट में जब भी होता है तो वहां पे प्राइसिंग पावर आपके पास नहीं होती है, तो उस तरह से कम मार्जिन में कंपनी बिजनेस कर रही है। दूसरी चीज अगर आप बात करें वैल्यूएशन की, तो वैल्यूएशन यहां पे कंपनी ने अच्छा रखा हुआ है। प्राइस टू अर्निंग की आप जहां तक बात करेंगे या प्राइस टू बुक वैल्यू की जहां तक बात करेंगे, दोनों ही अच्छे लेवल पर कंपनी ने दिए हैं। अच्छे, अच्छा होता कि और सस्ता होता, लेकिन यहां पर कंपनी ने प्राइस टू अर्निंग और प्राइस टू बुक दोनों ही में काम किया है और वैल्यूएशन आकर्षक रखे गए हैं, तो इसमें कोई दिक्कत यहां मुझे नजर नहीं आ रही है। तो फ्रेंड्स क्या करना चाहिए? लिस्टिंग गेन यहां पर होने की संभावना प्रबल है क्योंकि वैल्यूएशन ठीक ठाक रखी गई है। लिस्टिंग गेन के लिए आप जा सकते हैं, तो यहां एक चीज में ओके है। लॉन्ग टर्म में भी यहां पर एक ऐसे निवेशक जो कि रिस्क पसंद करते हैं, पैकेजिंग सेक्टर की छोटी कंपनी चाहते हैं कि जो आगे चल के और बड़ी बन जाए, तो उसमें एक यहां पे सेफ बेट हो सकता है। तो फ्रेंड्स इस कंपनी को लिस्टिंग गेन के लिए कंसीडर किया जा सकता है और साथ ही साथ लॉन्ग टर्म के लिए भी यहां पे ज्यादा रिस्क लेने वाले निवेशक यहां इस कंपनी को प्रिफर कर सकते हैं। किसी भी तरह का ये एडवाइजरी नहीं है, किसी भी तरह का ये रिकमेंडेशन नहीं है, इस बात को याद ध्यान रखिएगा। कोई भी एक्शन लेने के पहले अपने financial advisor से जरूर संपर्क करिएगा। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पूर्व फ्लेक्सी के बारे में क्लियर करने में सफल रहा होगा। इसके बिजनेस मॉडल में कंपनी क्या करने वाली है इस पैसे का और किसी तरह, किस तरह से आपको इसमें अपनी राय बनानी चाहिए। फाइनल डिसीजन आपका और आपके financial advisor के साथ मिलने वाले एक्शन का होगा। फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much friend.